भारतिय जनता युवा मोर्चा के पदाधिकारी ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के जनम दिन पर एसन मेडिकल कॉलिज पर रक्तदान शिविल लगाया इस अफसर पर मुक्यासिती के रूप में विधायक योगदुरुपात देवा उपास्तित रहे प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के 69 जनम दिवस पर भारतिय जनता पार्टी युवा मोर्चा के पदाधिकारियों ने एसन मेडिकल कॉलिज के बलड बैंक पर रक्तदान शिविल लगाया जिसमें युवाओं ने बढ़ चड़ कर हिस्सल लिया और रक्तदान किया पंद्रे ह्यार करोर पार्टी के सदस्य के निता विश्च के निता जिनका आज जनम दिन है इस भारतिय अंता पार्टी पूरी एक सप्ता के रूप में 14 सितंबर से 20 सितंबर तक बना रही है उसी परपेक्ष में आज यवा मोर्चे के अपने महानगर को पाद्दक्ष नरेंद्बाई मोदी जी 69 वर्ष की प्रारम हुए है 68 ब्लड कार करता दे रहे हैं उनकार करता देने के मकसद उन पेशेंट्सों को जो गरीब तपके के व्यक्ति हैं जो खून से बंचित रह जाते हैं उनको ब्लड चड़ सके उनकी रक्षम कर सके ऐसा से ब्लड बैंक की म अवा सब्ता के रूप में बना रही है उसी के अंतरकत आज भारती इंता युवा मोर्चा द्वारा और मनका मेश्वर मंडल द्वारा एसन मेडिकल कॉलेंड में ब्लड डोनेशन केंप लगाया जा रहा है जिसका में उत्देश यह हैं कि 69 जनम दिन पे भारती इंता मेडिकल कॉलेज पर रगदान शिवर आयजन के दौरान मुख्य अतीथी के रूप में विधायक योगेंडर उपाध्याय उपस्तित रहे विधायक योगेंडर उपाध्याय ने बताया कि प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के जनम दिवस पर जाबा संख्या में रक्त दान कर यह है रक्त जरुवत मंदर लोगों की सेवा में दिया जाएगा शद्धे मोदी जी के जनम सप्ता है मनाया जा रहा है सेवा सप्ता के रूप में आज उनका जन्दिवस है भारती जनता जवामर्चे का कारकरताओं ने इसको सेवा के लिए रक्त दान करके मनाया जा रहा है मेरा नेता प्रधान सेवक अपने आपको कहता है इसलिए उन्होंने अपना जन्दिवस एक सप्ता के रूप में जनता की सेवा में समर्पित कर दिया है और हजारों हजार लाखों कारकरताओं को इसके लिए प्रेरित किया है आज उसी से प्रेरित होकर पूरे देश के युवा वर्ग कहीं न कहीं कुछ सेवा कार कर रहे हैं जिसमें आगरा में भारती यंता युवा मूर्चा के मनका मिश्वर मंडल के कार करताओं द्वारा यह आयोजित किया गया भारती जुनता पार्टी के तमाम पताथीकारी मौजुद रहे उन्होंने भारी संख्या में रगदान किया सी न्यूज के लिए संदिप शर्मा की रिपोर्ट